विनोद जी, आप, आपने सुना हर्षवर्धन जी को कि इस बार बीजेपी लिंगायत फोल्ड से बाहर निकल रही है, बाकी कास्ट को भी साथ लेके चलने की कोशिश कर रही है।
नहीं, बीजेपी कोशिश कर रही है, हर्षवर्धन जी सही कह रहे हैं, मुझे इसमें कोई एतराज़ नहीं है। इनकी इनकी जो इनका जो तथ्यात्मक विश्लेषण है, बीजेपी का दरअसल कोर वहाँ लिंगायती रहा है। येदियुरप्पा जब 2008 में जब पहली बार बीजेपी की सरकार वहाँ बनी, हालांकि पूर्ण बहुमत बीजेपी को आज तक नहीं मिला कर्नाटक में, बावजूद इसके ही कर्नाटक में सब बड़ी पार्टी के रूप में उभरी और येदियुरप्पा उसका उसका फेस थे। पिछली बार भी जब चुनाव लड़ी बीजेपी 2013 में बीजेपी हारी क्यों? इसलिए हारी थी कि एक तो आरोप बहुत थे येदियुरप्पा के ऊपर भी, येदियुरप्पा के बाद उत्तराधिकारियों पर, और उसके बाद येदियुरप्पा चूंकि बाहर निकल गए थे पार्टी से और उन्होंने बीजेपी का बहुत नुकसान किया था। कई जगह उन्होंने बीजेपी को हराने की भूमिका निभाई थी, यानी लिंगायत बीजेपी के फोल्ड से बाहर चला गया था। 2018 में येदियुरप्पा को वापस ला करके भारतीय जनता पार्टी ने फिर से लिंगायतों को अपने साथ जोड़ा। अब अगर भाजपा ने यह जोखिम लिया है कि लिंगायत फोल्ड से बाहर निकल करके वो वोक्कालिंगा को, ओबीसी को, दलितों को लुभाने का प्रयास कर रही है, तो इसमें एक जोखिम भी है। जोखिम ये है कि कहीं लिंगायत बिखर जाए और दूसरा आपके साथ ना आए, ये जोखिम बीजेपी ने उठाया है। अब ये कितना उसका एक कार्ड चलता है ये थोड़ा देखना पड़ेगा, क्योंकि वोक्कालिंगा का सबसे बड़ा जो जनाधार है वो आज भी जेडीएस के पास है। वो देवगौड़ा वहां सबसे बड़े वोक्कालिंगा नेता है और उसके बाद जो वोक्कालिंगा बचता रहा है वो कांग्रेस पर आता रहा है। एस एम कृष्णा वोक्कालिंगा थे, डी के शिवकुमार वोक्कालिंगा है।
जी।
इसलिए अगर जो जेडीएस से जो वोक्कालिंगा नहीं जाता था वो आता था कांग्रेस के पास। अब बीजेपी ने उस उस दांव को खेला है। ओल्ड मैसूर रीजन जो सबसे ज्यादा वोक्कालिंगा प्रभावित क्षेत्र है, जहां जेडीएस और कांग्रेस के बीच मुकाबला होता है, वहां बीजेपी सबसे कमजोर स्थिति में रही है अभी तक। क्या ओल्ड मैसूर रीजन में बीजेपी जेडीएस को रिप्लेस कर पाएगी? क्योंकि कांग्रेस का जनाधार वहां वोक्कालिंगा नहीं है, जे ओल्ड मैसूर में कांग्रेस का जनाधार दूसरा है। तो अगर और वहां जेडीएस और कांग्रेस के बीच मुस्लिम वोट को लेकर लड़ाई होती है, तो इसलिए ओल्ड मैसूर रीजन के नतीजे क्या आते हैं इस पर हमको ध्यान देना पड़ेगा। और बीजेपी ने जोखिम निश्चित रूप से लिया है। आखिरकार बीजेपी वहां पर जो स्थिति है, जो मौजूदा सरकार है, ऐसा ये बसवराज बोम्मई की सरकार है, उसको लेके जो एंटी इनकम्बेंसी है और जिस तरह की नाराजगी है, उसका मुकाबला करने के लिए बीजेपी ने मोदी जी को फिर से एक बार मैदान में उतारा है। और नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और छवि ही बीजेपी का आखिरी एक तरह से दांव है। और उसमें थोड़ा तड़का खड़गे जी के बयान ने लगा दिया, लेकिन अब दूसरी तरफ जो कर्नाटक के एक नेता है उन्होंने सोनिया गांधी पर टिप्पणी कर दी, उनको विषकन्या बोल दिया, तो लगभग वो दोनों चीजें एक दूसरे से डाइल्यूट से होती जाए हो जाएंगी।
हाँ, विषकन्या बोल।
तो ये अगर उन्होंने उनको जहरीला सांप बोला, उन्होंने विषकन्या बोला, तो भैया न वो कम न वो कम। तो समस्या अब कर्नाटक के लोगों को तय करना है कि वो जहरीले सांप को पसंद करते हैं या विषकन्या को पसंद करते हैं या दोनों को खारिज करते हैं, क्या करते हैं। मुझे लगता है कर्नाटक का चुनाव बहुत दिलचस्प है और कर्नाटक का चुनाव इसलिए बीजेपी के साथ साथ कांग्रेस के लिए भी इसलिए ज्यादा है, दो कारणों से। मैं बार बार ही कहता हूं, हर डिस्कशन में कहता हूं, मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, वो कर्नाटक से आते हैं, दलित समाज से हैं, उनका, उनकी लीडरशिप पूरी स्टेक पर है कर्नाटक के चुनाव में। और राहुल गांधी की यात्रा 18 दिन सबसे ज्यादा कर्नाटक में गूंजी है। अगर कांग्रेस सरकार बनती है तो राहुल गांधी की यात्रा को सैंक्टिटी मिलेगी, अगर नहीं बनती है तो ये माना जाएगा उसका कोई असर नहीं पड़ा। इसलिए कांग्रेस के लिए कर्नाटक शायद मुझे लगता है बीजेपी से भी ज्यादा जीतना महत्वपूर्ण है। बीजेपी तो आगे रिकवर कर लेगी कहीं ना कहीं दाएं बाएं करके, लेकिन कांग्रेस के लिए ये चुनाव इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहीं से उसके बारे में आगे संदेश जाएगा।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले। Amar Ujala कर चले।